Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम Split ring में बीड ऐड करना बताएंगे। दो शटल में थ्रेड भर लिया है, नोट लगा लिए मैंने। तो ये 8 mm का बीड है, इसको हम क्रोशे हुक की मदद से शटल के किसी भी थ्रेड पे आप लगा सकते हो। जिस पे आप लगाएंगे उसी से आप जो है हैंड लूप बनाएंगे। तो ये देखो, इसको मैं सिक्योर कर देती हूँ पेपर क्लिप से और इस बीड को हम स्लाइड करके बिल्कुल नोट के पास ले आएंगे। ये देखिए, ये जैसे बीड है, इसको हम आगे ले आएंगे बिल्कुल नोट के पास। ठीक है, नोट के पास बिल्कुल करके। और अब हम रिंग के लिए हैंड लूप बनाते हैं। तो यहाँ पे गैप नहीं होना चाहिए। तो ये देखो, इस तरीके से लूप के अंदर की तरफ हमने बीड रखना है और यहाँ से हम स्टिचेस लेंगे। 8 mm का बीड है और 10 नंबर का ये थ्रेड है, तो इसमें मुझको 10 डबल स्टिचेस ही लगेंगे। अगर इसी बीड को आप 20 नंबर से कवर करते हैं तो 12 डबल स्टिचेस होंगे। ये आप रफ चेन बना के उसका हाफ बना के उसको होल से लेकर होल तक आप उसको नाप के देख सकते हैं कि कितने स्टिचेस आपको रिंग में लगेंगे। तो ये देखो, ये इस तरह से आप लूप को बड़ा भी कर सकते हैं। बस इस तरीके से ये पूरे मैं 10 डबल स्टिचेस ले रही हूँ। 10 डबल स्टिचेस कंप्लीट करके इस शटल को छोड़ देंगे और यहाँ पे रिंग थोड़ा और बड़ा कर लूँ और इस तरफ से बीड को हम साइड में रखेंगे और इस तरफ से हम बिना नोट ट्रांसफ़र किए हुए अनफ्लिप्ड स्टिचेस लेंगे। ये देखो, हैंड लूप वाला थ्रेड हिलना नहीं चाहिए, लूज़ नहीं होना चाहिए। और इस तरीके से ये सेकंड हाफ और 10 डबल स्टिचेस इसी तरीके से यहाँ से मैं कंप्लीट कर लूँगी। स्टिचेस लेकर उसको स्लाइड करते हुए आगे आगे हम लेके आते रहेंगे। तो ये देखो, इस तरीके से हम ये सारे स्टिचेस लेंगे। बहुत इजी है इसको प्रैक्टिस करना। Split ring तो आपको बनाना आ गया है, बस थोड़ा इस बात का आपने ध्यान रखना है कि अगर 20 नंबर से काम कर रहे हैं तो बीड थोड़ा छोटा होना चाहिए, मतलब कि उसका होल इतना बड़ा ना हो कि जो हमने नोट लगाई है दोनों थ्रेड्स को वो उसी में से क्रॉस हो जाए। तो अटकना चाहिए बीड के होल के पास वो नोट। तो ये देखिए, इस तरीके से हम 10 डबल स्टिचेस इस साइड पे ले लेंगे। ये हम नोट ट्रांसफ़र नहीं कर रहे, जैसे Split ring बनाते हैं। दोबारा से हमने पहले वाला शटल उठा लेना है और यहाँ पे अभी ये देखो, ये जो पेपर क्लिप लगाया था इसको बहुत केयरफुली हम उतार लेंगे और इसमें से क्रोशे हुक पास करेंगे। और चाहे तो शटल वाला थ्रेड यहाँ पीछे को रख लो आप इस तरफ, अगर उस तरफ ही है आपका तो इसके नीचे से हमने क्रोशे हुक लेके जाना है। ये देखो इसके नीचे से हमने कर लिया और वो हैंड लूप वाला थ्रेड हम इसमें से निकालेंगे, लूप बनाएंगे और इसमें से शटल पास कर देंगे। बल नहीं होना चाहिए लूप में। तो ये देखो ये लॉक लगा दिया हमने। अब बस हमको ये पिंक स्टिचेस पकड़ के इस रिंग को क्लोज कर लेना है। ठीक है, बहुत ब्यूटीफुली ये आपका जो है बीड कवर हो जाता है इस तरीके से। इसको आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं अगर आप तो इसी तरीके से करेंगे। ये देखो मैंने एक रिंग में बीड लगाना बता दिया। इसको आपने आगे लॉन्ग स्ट्रिंग बनानी है तो उसके लिए आपको ये देखिए, जैसे ये जो पिंक थ्रेड है ना, इसके ऊपर आपको बीड लगाना पड़ेगा और इसी को फिर आप रिंग के लिए इस तरीके से लूप बनाएंगे। तो I hope आपको समझ में आ गया है, इसकी प्रैक्टिस करना आप। और लॉन्ग स्ट्रिंग हम अगली किसी वीडियो में बनाएंगे। Thank you.